अब भी देख सकते हो और एकदम इसके करीब में आ चुके और यह पत्थर का छोटटटटब टुकड़ा लाकर इत्ता बड़ा मूर्थी बनाए गया और यहाँ पर देख सकते हूं और क्या खुब सूरा सा डिजाइन में बनाए गया दो तीन पांच मूर्थी इस सैड में और पांच मूरती इस साइड में और यह यार कि तब बड़ा मूरती है नगाई सी ती बड़ी यूज सी भाई ये भी काफी बड़ी मूरती है यार और क्या खुबसूरत सा गाईज देखने में लग रहा है यार देख सकते हो ना हुआ है ये बड़ी ने यार बड़ी इज मारा कि अधु और भीलिय खुबस्ते साइड खंप अब देख से इसज़ थे खाई सिर वह जाए और तो जा खू जा रहे हो जाए बोढ़ी का टूर्दम तूर लेने के लीकिया क्की आप एपी ताइम होगे का बढ़ी आई तो हम ल तो बोध गया में हम लोग काई से इंटर कर चुके और आगे देखते ही हम लोग को मिल गया भाई ये सब बोधी दो और जो ये इसका इंटरेंस है तो अभी साइट से थोड़ा दिखाते है कुछ इस तरह का भाई गेट है अंदर जाने के लिए अभी हम लोग विजिट करने वाले असी फिट मूर्ती का और इसका इसलिए नाम है ना कि क्योंकि इसकी जुचाई है ना फूल असी फिट है और अभी चल रहें नस्दीक कितना यूज है भाई देख सकते हूं किती बड़ी मूर्ती है तो आज खाली खाली है मंडे का दीन है तो लगबाग पूरा जगा खाली है तो अभी चलते है नस्दीक में और नस्दीक से दिखाते है भाई क्या विव आ रहा देखने में काफी बड़ी अले गरा है मैं यहाँ पर काफी टाइम पहले आया था बट आज आया हूं भाई काफी दिन बाद तो मेरे को देख कितनी खुसी हो रही है ना यार देख सकते हो किती बड़ी मूर्ती है एक दम इसके करीब में आ चुके है और यह पत्थर का चोटा-चोटा टुकडा लाकर इत्ता बड़ा मूर्ती बनाया गया और यहां पर देख सकते हैं पर क्या खुबसूरा से डिजाइन में बनाया गया दो खुबसूरती और क्या कलकारी की गई और गेट है यहां से यहां गेट किसली दीगेगा ऊपर जाने का साइद मेरो को जहां तक पता है ना मैंने कहीं पर पढ़ा था कि इस गेट के दवारा आप उपर उनका सर तक जाने का अंदर में सीड़ी किसे रास्ता बनाया गया है औ और इधर से देख सकते हो कुछ ऐसा विव मिलता है मूर्ति का मुतलब काफी बड़ा मूर्ति देख सकते हो मैं यहां से था साइट पांच बनाता और इस साइड में पांच बना था और बगल मेंभी कुछ मंदीर विगह रहे हैं तो अब हम लोग सारा विजिट करने वाले और यहां का सारा आप लोग को टूर देने वाले और हर मूर्ती पे कुछ नाम लिखा हो भाई इस पे लिखा सुभूती इस पे लिखा उपाली कुछ भाई क्या नाम पता नहीं कुछ चाइनीज जैपनीज में भी लिखा और इंगलीज में भी दिखा हुआ है और एक गेट द अधए यहलोग बुए और यहां पर यह पो रही गैस के थूप और यह इती बड़ी कडाही ह要 लोग यहां पर पैसे भीशे लगता है मनत के लिए काफर सारा कवार भी येख और तो झाल पाइस अभी हम लोग यहां से निकल रहे हैं और देख सक्ते आह 60 मूर्ती हम लोग इसी रास्ते से, क्या लिखा ये, इस पॉस करके पढ़ ले ना, इस मूर्ती के बारे में यहां पर कुछ लिखा है, तो गाइस, अभी इसे क्लोज कर दिया गया है, I think बारा बज़े तक इसे ओपिन किया जाता है, उसके बारा से दो यह बंद होता है, तो अब हम लोग निकलत कैसे हाथ से करता है कुछ अच्छा बुद्धिस्ट का वो है, कितने का है भाई ये, कितने का है, ये, ये, थोड़ा सा महंगा आ रहे है, और थोड़ा सुझ दाम को पुछ इसु परते ना, चलते में टेमपल के अंदर, अभी हम लोग को गयने, यहां पर यार मोबाइल ले जाना अलावड नहीं था, देख सेकते हैं, यहां पर लिखा है, मोबाइल जमा काउंटर, तो अभी हम लोग अंदर से घूम के आ है, तो अभी थोड़ा सा व्यू दे देते हैं, इधर से कि यह है में टेमपल, जो कि बहुत यह का सबसे चर्चित टेमपल यह है, और अभी थोड़ा सा अंदर से आपको व्यू दिखा देते हैं, कि अंदर से यहां से कैसा व्यू मिलता है, गाइस यह रहा भाई, बहुत यह का ना में टेमपल, तो अंदर में काफी ज्यादा भीड इसमें क्या दो पार्टिशन कर दिया, क्या एक यह पार्टिशन है और एक उधर पार्टिशन है, तो अंदर में मोबाईल ले जाना गाइस अलाउड नहीं ना, तो अभी फिलाल इधर आयते हैं, इधर से थोड़ा सा व्यू दे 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 भाई, अंदर से जहां तक गेट है और देख से और यहां पर काफी सूंदर सा भाई धंडा का गयरा भी लगा है, तो काफी बढ़िया जगा है भाई, यहां पर हम लोग आपने एक भूमा काफी ज्यादा इंज्वाए किया, तो यह टेमपल पर कुछ सूट करने का मौका नहीं मिला, आगे से गेट है तो आग अगर में आपको golden golden दिख रहा है न, वो पूरा area golden golden area ने यह पूरा सोने तो अब गाइस निकलते हैं यहां से वापस और फिलाल देख सकते हैं कुछ ऐसा सीन है यहां पर कुछ ऐसा दिखता है काफी टाइम बाद आया और बोद गया और यह में टेमपल तो अभी निकलते है अब मैं निकलते हैं यहां से वाफस तो अभी खोशते हैं अपना यह एकसा काफी देर से ढूंड है न, वो मेल यहां पर नहीं चल रहा है कि हम लोग को जो एकसा न वह तो आप रहा है कि इस तरह का यहां पर मार्केट है देख सकते हो काफी सारी समान भी विखती रहती है यहां पर तो ज्यादा भी आ जोके हैं भाई नौ लखा मंदीर के अंदर और इसमें भाई मैं पहली बार जाने वाला हूँ इससे पहले इस वाले मंदीर में मैं कभी भी नहीं गया हूँ गाइस चपल उतारना हो गए यहां पर नहीं उतार लेते हैं न उतार ले भाई सिर्फ तू ही एक बंदा जो पहन रखा है तो गाइस देख सकते हो भाई क्या खुबसूरा सी मंदीर बना रखे तो चलते हैं इसके अंदर और इस मंदीर का नाम है नौ लख रुपया बनने में लगा होगा इसलिए नौ लख नाम है पता नहीं क्या नाम है और अंदर से देखते भाई कुछ मंदीर के अंदर तो काफी ज्यादा स्लो बोलना पड़ रहा है काफी ज्यादा आवाज गुंजरी और देख सकते हैं और यहां पर देख सकते हैं अजीस कंटरी का लोग ना इसमें टोनेट किया ना वहां उनका फोटो है थाई के थाइलेंड के मतलब राजा का प्रिंस का जिनका भी यहां पर पोटो लगा हुआ है और कुछ इस तरह का वियों यहां पर देख सकते हो और क्या खुब्सूरत सब मंदिर टेंपल बनाए अंदर से देखना यार क्या खुब्सूरत सा है और यहां पर लोग को बैठने के लिए भी बना हुआ है तो यही है नौ चलते हैं वापस कि आया थे एक मंदिर के अंदर पता नहीं यार एक घर टाइप का बना हुआ है तो अभी चलते हो ऊपर सिक दिखाते हैं यार बढ़िया सब खुब्सूरत समूर्थी यार यहां पर बुद्धा का पर कि बड़ी ह्योचे भाई यह भी काफी बड़ी मुर्थी है यार और क्या खुब सूरस सब गाइस देखने में लग रहा है आर देख सकते हो नर्फ इत्ता बड़ी अलग रहा भाई और इसका फैस ना इत्ता बड़ा फैसने अभी मैं नजब्स्दीक जाकर दिखाता हू तो गाइस चेक कर सकते हो गाइस कितना बड़ा यहां पर देख सकते हो यहां पर इतना बड़ा और यह पूरा फेस है यहां पर लिखा था ना बड़ा जो मूर्थी है अभी बहुत हो इंडिया का लार्ज मूर्थी इंड पर इंडिया यह निकल रहे तो क्या ही क्या क्या ही खूप शूरी सी देखने में लग रहा है बाइं क्या कालकारी कि अगया पर इतना और कोछा का कालाकारी किया हूं, और काफी बढ़ीया लग राया देखने में, और यहां यहां पर पेेंट भी चूपेंट आग पेंट पन भी चूप प्लब को कुछ इस तरह यह ङूदने हूं तो काफी बड़िया सा है और मैं पैर के साइड में जाता हूँ ये भाई फेस है और ये पूरा इनका भाई बाड़ी और पैर देख सकते हो कितना बड़ा पैर है तो क्या ही बनाया गया गाईज काफी बड़ा है गाईज बैर इस देख सकते हो पैर का साइज यार कितना बड़ा साइज है यूज है भाई मेरा ये हाथ है छोटा ऐसा और यह पूरा इनका पैर तो इस मूर całकoffice को किता बड़ा मूर्थी और भाई enjoy करो यहां पर काफी सारा resort भी है काफी बढ़ी है बढ़ी है रेस्टोरेंट भी है तो फिलाल अभी हम लोग यहां से निकल रहे हैं वापस क्योंकि गर्मी काफी तेज हो चुकि यह लगबर मैंने मैंने तीन चार टेंपल भी घूम लिया था और बागी सब क्लोस कि अब यहां से हम लोग निकल रहें वापस और मिलते हैं किसी दूसरे व्लॉग में तक-Tक के लिए फिलाल हम लोग यहां से निकल रहे हैं और लास्ट टेम मैं इसका व्यू दे रहा हूं कुछ इस तरह का भाई देखने में लग रहा है और यहां पर बीकुछ कांस्रुक्श कि मैंने देखा कि आप जहां भी जाओगे ना आपको इस टैप का जंडा मिलेगा ही मिलेगा बहुत कि आप किसी भी टेम्पल में जाओगे ना यह कलर कप आपको जंडा जो मिलेगा ही मिलेगा